Welcome to my channel. तो आज के टैरो रीडिंग का टॉपिक है who keeps an eye on you. तो कौन जो है आपके ऊपर नजर रखते हैं या उनके किस तरीके के थॉट प्रोसेस है, या क्या फीलिंग्स रखते हैं और वो क्यों आपके ऊपर नजर रखते हैं। ये जो है एक टाइमलेस कलेक्टिव रीडिंग है। कुछ चीजें आपकी सिचुएशन से रेजोनेट करेगी, कुछ चीजें नहीं भी रेजोनेट करेगी, आप उसे एज इट इज छोड़ सकते हैं। अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हैं तो आप इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन को जरूर ऑल पर प्रेस करें जिससे आपको सही समय में नोटिफिकेशंस मिल पाए और आप कंटेंट को एंजॉय कर पाए। अगर आप चाह रहे हैं king of swords, okay, next आ रहा five of swords, Libra Aquarius Gemini की एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा द जस्टिस, ओके, नेक्स्ट आ रहा थ्री ऑफ वॉन्ड्स और नेक्स्ट आ रहा है एस ऑफ कप्स। कुछ और कार्ड्स भी देख लेते हैं, पहले मैं कार्ड्स देख लेती हूँ फिर मैं आपको बताती हूँ। टेम्परेंस सेजिटेरियस एनर्जी है। नेक्स्ट आ रहा थ्री ऑफ कप्स, नेक्स्ट आ रहा four of wands, Aries Leo Sagittarius है। नेक्स्ट आ रहा द एम्परर, एरीज एनर्जी है और नेक्स्ट आ रहा है द मैजिशियन, ओके। और लास्ट में आ रहा है आपके लिए एट ऑफ वॉन्ड्स और फाइव ऑफ वॉन्ड्स, फिर नाइन ऑफ पेंटिकल्स और टेन ऑफ पेंटिकल्स, ओके। यहाँ पे दो सिचुएशंस हैं। जो लोग आप पे नजर रख रहे हैं वो दो सिचुएशंस हो सकती है, आपसे रेजोनेट करेगी, दोनों भी हो सकती है, एक भी हो सकती है। एक तो ये चीज़ है कि कोई रोमांटिक पार्टनर आपके रहे हैं पास्ट में जिनसे आपका अलगाव हुआ है, सेपरेशन हुआ है या डिवोर्स हुआ है, कुछ इस तरीके की सिचुएशन है यहाँ पे, और आप उनसे दूर हुए हो, ये पर्सन आपसे दूर हुए हैं, तो वो जो है आपके ऊपर नज़र रखते हैं। बेशक वो जो है इसलिए नज़र रखते हैं कि उनके मन में फीलिंग्स रही हैं आपके लिए और वो जो है आपको अपनी लाइफ में क्या कर रहे हो क्या नहीं कर रहे हो, प्रोग्रेस कर रहे हो, आपके बारे में जानने की बहुत ज़्यादा इच्छा है। दूसरा ऑप्शन ये है कि यहाँ पे जो है कोई ना कोई फैमिली फ्रेंड है या रिलेटिव है, हो सकता है आप जो है अब्रॉड चले गए हो या किसी और सिटी में चले गए हो, शिफ्ट किया है आपने, माइग्रेट किया है और उस पर्सन से जो है आपकी ज़्यादा बातचीत नहीं हो पा रही है या आप नहीं बात करना चाहते हो, आपके अपने रीज़न हो सकते हैं, या कट ऑफ हो गया हो या बहुत ज़्यादा एटीट्यूड दिखाया हो और ऊंचा नीचा दिखाया हो, तो इस वजह से आप उनसे बातचीत नहीं कर रहे हो क्योंकि कंपटीशन रहा है बहुत ज़्यादा तगड़ा और एक डिसरिस्पेक्ट वाली सिचुएशन लग रही है मुझे। तो ये पर्सन जो है वो आपको देख रहे हैं या देख रही हैं, जो भी जेंडर हो, वो आपके ऊपर जो है नज़र रख रहे हैं। हो सकता है फेक अकाउंट से देख रहे हो, हो सकता है जो किसी के थ्रू कोई म्यूचुअल फ्रेंड है या जान पहचान वाला है उसके थ्रू जो है देखा जा रहा है। आपकी सक्सेस पे जो है नज़र है इस पर्सन की, आपके पैसे पे नज़र है इस पर्सन की, और वो जो है ये देखना चाहते हैं या आपसे बातचीत तो करना चाहते हैं लेकिन वो देखना चाहते हैं कि आप कितने दूर तक जाते हो। तो दोनों ही सिचुएशन में ये चीज़ है, थोड़ा सा कंपटीशन वाली या वाइब आ रही है कि वो जो है आपको अपने आप से या अपनी लाइफ से जो है तुलना करते हैं। एक कंपैरिजन कांस्टेंट तरीके का कर रहे हैं कि आप जो है अपनी लाइफ में ये कर रहे हो और ये नहीं कर रहे हो, मैं कैसा कर रहा हूँ, मैं अच्छा कर रहा हूँ या बुरा कर रहा हूँ, कुछ इस सेंस में मुझे यहाँ पे फीलिंग हो रही है। मुझे एक चीज़ यहाँ पे ये भी लग रही है कि ये पर्सन के साथ जो है आपका एज गैप रहा होगा या फिर जो है कल्चरल डिफरेंसेस रहे होंगे। मैं एक रिलेशनशिप के बारे में कह रही हूँ, जिस वजह से जो है आपका अलगाव हुआ होगा और बड़ा ही बैड ब्रेकअप रहा होगा। और अगर आप रिलेशनशिप में मतलब फ्रेंड सर्कल में या रिलेटिव्स की बात के हिसाब से रेजोनेट करते हो तो उनके मन में यही है कि आप ऑब्वियसली एक ह्यूमन नेचर है कि कौन कितना अच्छा कर रहा है, कौन कितना अच्छा नहीं कर रहा है, तो उस चक्कर में जो है वो एक जो सक्सेस है उसको जो है मेजर करने की कोशिश कर रहे हैं यहाँ पे कॉन्स्टेंटली। तो थोड़ा सा जो है आपको सतर्क रहने की ज़रूरत है। चलिए देखते हैं कुछ और कार्ड्स। तो पहला आ रहा है आपके लिए ग्रोथ। आपने अपनी लाइफ में ग्रोथ करी है। I want to expand my consciousness and my awareness. तो यहाँ पे ग्रोथ आ रही है आपके लिए। आप अपनी लाइफ में सक्सेस को क्रिएट कर रहे हो और बहुत सारे लोग जो है कुछ हद तक जलन भी कर रहे हैं। नेक्स्ट आ रहा है रिलेशनशिप। अगर आप रिलेशनशिप में थे किसी पर्सन के साथ, आप किसी और रिलेशनशिप में आ गए हो तो इस पर्सन को अच्छा नहीं लग रहा है। Relationship, I am attracted to those people who serve my higher good. और नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए रिग्रेट आ रहा है यहाँ पे। जो भी बदतमीजी करी गई है, जो भी जिस भी तरीके से आपको ट्रीट किया हो, तो यहाँ पे रिग्रेट है। I know that I can not change the past. ये पर्सन जो है आपके बिना जो है लोनलीनेस को महसूस करते हैं, अकेलापन महसूस करते हैं और उन्हें ऐसा लगता है कि आप जो है आ, उनके लिए एक तरीके से एक ब्लेसिंग के तरीके से थे, लेकिन उन्होंने जो है गलती कर दी आपको पहचानने में। तो ऐसी एनर्जी है। चलिए देखते हैं कुछ चार्म्स। तो यहाँ पे जो है कुछ लोगों को कट ऑफ किया है आपने, यहाँ पर टर्टल आया है। पेशेंस के साथ जो है आप अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे हो और अपने लिए अच्छा कर रहे हो। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे जो है एक वायलिन आया है, तो म्यूजिक जो है वो पसंद होगा आपको, या आप अपनी हॉबी पे काम कर रहे हो, जब भी अकेलापन महसूस करते हो तो म्यूजिक बजाना या इस पे ज़्यादा कंसंट्रेट करते हो, ना कि लोगों के पास जाकर। और नेक्स्ट आ रहा है यहाँ पे एंजल का फेदर है, आप प्रोटेक्टेड हो और आप स्पिरिचुअली जो है वो इंक्लाइंड हो यूनिवर्स से। नेक्स्ट आ रहा है आपके लिए गाना है तेरी दीवानी। और नेक्स्ट आ रहा है तुम ही हो बंधु कॉकटेल मूवी का। तो उस तरीके के गाने जो आपको डेडिकेट करना चाहेंगे, इसी तरीके की फीलिंग्स जो है वो आपके लिए फील करेंगे। तो ये थी आपकी रीडिंग, उम्मीद करती हूँ आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको मेरा कंटेंट, रीडिंग्स और एनर्जीज अच्छी लग रही हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.